उदगीत त्रण पांचाल, सोरट अने कच्छमा विचरण आशाडी सम्वत अढ़ार सो छांसट, इस्विशन अढ़ार सो दस महराज ने वर्तालना बापुभाई रण छोड़ दास, नारायन गिरी, जोबन पगी, तथा वासन सुथार वगेरे भक्तोनू आमंत्रन हतु महराज, वर्ताल पधारो, आ यगन तो आपे धाम धून थी कर्यो परन्तु अमारा अंतरमा पण योग यगन अने गनान यगननी प्रक्रिया चालू रहे, अने आपनी मुर्तीनू अखंड सुख आवे, एटले आपना दर्शन, समागम अने सेवानी अपिक्षा रहे छे महराजे तेमने कहिँ, तमों आगल जाओ, तैयारी करो, अमें आबिये छिए जोबन पगीने महराज तेनी बारीमा दर्शन दे छे महराजे तेमनू आमंतरन स्विकार्यू एटले तेवो खुबज खुश थे गया महराजनी सेवा करवाना, सत्संग करवाना अनेक मनोर्थो सेवता, तेवो वर्तालनी वाटे पड़ेया जोबन नेतो महराजे पोताने दिव्य स्वरूपनों अनुभाव सतत त्रण दिवस कराव्यो हतो ते अनुभाव थी, तेना अंतरनी काडाश नाश थेई गई हती श्रीजी महराज साक्षात परमातमा छे एवी प्रतीती पन थेई हती अने महराजनू शर्णू पन ग्रहन करी लिदू हतु छता, रस्ते चालता तेना अंतरमा संकल्पो थवा लाग्या महराज भगवान जरूर छे, मारा काडा कामो छोडावी, मने तेमने मानस बनाव्यो छे हवे मारे तेमना भक्त बनवू छे, परन्तु एक संकल्प छे हुँ वर्ताल पहुँचू, अने महराज मारी मेडीनी बारिये बेठा होए, तेवा दर्शन थाई जोबनना अंतरमा आ संकल्पे जोर पकड़ियूं, मानवी ने परमात्माना स्वरूपनो का योग थी अनुभाव थाई, का ग्नानना साक्षातकार थी अनुभाव थाई, का विश्वास थी अनुभाव थाई जोबनने एवो विश्वास हतो, योग अने ग्नाननी वात तेना अंगनीन हती, कारण के ते मूढ हतो, ए मूढ पड़ानो विश्वास द्रड करवा ते आवा संकल्पो करतो हतो, महराजने पन तेनु रुपांतर करवू हतू संग वर्ताल पहुच्यो, सव पोत पोताना स्थाने गया, जोबने पन पोताना घर तरफ वडती शेरीमा प्रवेश करयो, अने घरनी बारी सामू जोयू, त्यां तेने सफेद वस्त्रमा शोबता श्री हरीने दीठा, आ दर्शन थी, तेना रोमांच खडा थेई गया, अंत सर हर्षती पुलकित थेई गयू, अने आखमा आसू आवी गया, तेने मनमा थेऊ, प्रभू, आकरूर, डाकू, घातकी ना शा भाग्य, के आप क्षणे क्षणे प्रगट थेई तेने दर्शन दियो छो, जोबने नू परिवर्तन तो थेई गयू हतु, परन्तु आ दर्श मिस्टर एरन, महराज ना दर्शन करे छे, महराज डभान थी निकणता हता, ते समय, ते समय नी इस्ट इंडिया कंपनी ए नीमेला अंग्रेज अमलदार, मिस्टर एरन, तेनी साथे बीजा चार अंग्रेज अमलदारों लईने डभान आव्या हता, महराज ते वखते आपारी महाता शनगारेला रोजा गोडानी सरक हाथ मा पकडीने नाजा जोगिया उभा हाता महराजे सुन्दर जरियानी वस्त्रो धारन करया हता अंग उपर आबूशनों पन धारन करया हता अने माथे सोनेरी तार्थी वनेलो पाग पेरे हतो महराजनी मुर्ती अती शोभाई मान दिस्ती हती मिस्टर एरन महराज पासे आव्या अने माथे थी टोपो उतारी हाथ मा लई महराजने नमस्कार करया तेनी साथेना अंग्रेज अमलदारोय पण ए रिते नमस्कार करया पछी पोतानी ओडखान आपी अने महराजना आशिर्वादनी याचना करी गुजरात अने सवरास्ट्रनी काया पलट करनार आ पुरुषना दर्शननी तेमने घणा समयथी महेच्छा हती ते आजे पूरी थेई महराज तेमने आशिर्वादापी रोजा उपर सवर थया अने वरतालने रस्ते घोडो दोड़ावयो थोड़ी वारे महराज वरताल पधारया वरतालना वासियोना अंतर आनंद अने उत्साहती सभर बनी गया महराज नारायन गिरी ने बोलावया अने काठियोना उतारा माटे व्यवस्था करवानू कहिँ तेमने तरतज तमाम काठी भक्तों ने पोताना मठनी जग्यामा उतारो आपयो तेमना घोडाओ माटे घास अने चंदीनी व्यवस्था करी दिधी संतो पण ज्याजया अनुकूरता हती त्यां उत्रया मुक्तानंद स्वामी ये वर्तालनी आजु बाजुना गामों मा सत्संग करावयो हतो एटले महराज वर्ताल छे ते जानी आजु बाजुना गामों ना हरी भक्तो पण दिव्य सत्संग नो महराज ना दर्शन ने सेवा नो लाब लेवा आवी गया प्रभात गिरीने महराज पोतानू स्वरूप समझावे छे महराजे डभान मा हरी भक्तोनों मोटो समुह जोयो सवने पोताना प्रत्य प्रेम हतो, भाव हतो, भक्ती हती परन्तू पोताना स्वरूप नो जेवो समझवो जोये, तेवो महिमा कोई समझा ना हता महराज पन धीरज राखी, पोताना स्वरूप ने ढाकीने वर्तता हता परन्तू पोताना स्वरूप नी यथार्थ ओडखान न थाई, तो प्राप्तीमा पन फेर पड़ी जाई अहीं पन हरीबक्तोंनों समुह आव्यो होतो साधुओ पन हता नारायन गिरी तथा तेमना भाई प्रभात गिरी पन सत्संगी थया हता तेथी धीरे धीरे पोताना स्वरूपनी वात करवानों महराजे निश्चाई करयो महराज गोमती कांठे सभामा विराजमान थया हता त्या नारायन गिरी अने प्रभात गिरी बनने आव्या महराजे तेमने पोतानी पास से बैसा र्या पछी प्रभात गिरिये कहिूं, महराज जोबन तो तमारा महिमानी बहु आतो करे छे ते सामड़ी महराजे पुछूं के वी आतो करे छे एटले प्रभात गिरिये कहिूं, ते तो कहे छे के महराजे स्वयम मने कहिूं छे के अमे तो सर्व अवतार ना कारण अवतारी छिए अमे ब्रह्मांड थी पार जे अक्षरधाम त्यां थी आव्या छिए अने अनेक जीवों ना कल्यान करीने अक्षरधाम मा लई जवा छे वड़ी सर्वे अवतारो अमारी भेगा साधू थाईने रहा छे अने अमारू भजन करे छे आ साब्डी महराज हसया तेम ने पूछू तमने वात मनाणी त्यारे ते बनने महराज सामू जोई रहा सभामा बेठेला संतोपन महराजना स्वरूपनी आ वाद साम्डी अश्चर्य वत महराज सामे जोई रहा तेमने लाग्यूं के बीजा आउतारों नी जेम महराजनो पन आ आउतार छे एवी तेमनी समझन भूल भरेली हती महराज सभामा पोतानू स्वरूप समझावा तत परहता तेम सवने लाग्यू नारायन गिरिये कहिऊं महराज अमे तो बावा कहवाईये नमो नारायन बोली जानिये पन नारायन केवा होई केवो तेमनो महिमा प्रताप होई तेवू काई जानिया नही परन्तु आपनो प्रताप जोई अमने निश्चय थयो छे के ते नारायन आप छो महराज ने लाग्यू के पोताना सर्वोपरी स्वरूपनी वात जीर्वी शके तेवी भक्तोंना अंतरमा द्रड़ता थाए पछी पोतानू यथार्थ स्वरूप ओडखाववूं आत्मारूप थैने भजन करूँ पछी महराजे सभाने संबोधी ने कहिँ देहरूप पोताने मानीने पर्मेश्वर ने भजे तो अहम ग्रंथी व्रुद्धी पामे छे पोतानी मोटप मनाई छे आ प्रकारना भाव मा पोताना दोश ओडखाई नही परन्तु जो आत्मारूप थै अंतर व्रुद्ती राखी पर्मेश्वर नू भजन करे तो पोताना गून अने दोश बन्ने ओडखाशे कोई वातनी खोट रहशे नही अने शुद्ध एकांतिक भाव पमाशे एटलू कहीने महराज उठ्या महराज वर्तालमा बे दिवस रोकाई ने त्यांथी तखा पगीना अमंत्रण थी बामणोली पधार्या पचि महुडी परे थैने, नडियाद थैने महराज जेतलपुर पधार्या महराजनी साथे श्री नगरना तथा सवराष्ट्रना काठी हरी भक्तो हता गडपूरना दादा खाचर पन साथे हता दादा खाचरने महराज सदा पोतानी साथे ज़राखता अहीं गंगा माए तमाम हरीभक्तों ने यथा योग्य उतारा आपया श्री हरी माटे तेमने अनेक प्रकार्ना पकवानों नी रसोई तैयार करी महराज थाल जम्या पछी हरीभक्तों ने पीरस्वा पधार्या जम्याबाद महराजे कहिँ हवे अमारी साथे अमारा पार्षदो तथा काठी हरी भक्तो रहे बाकी सव पोत पोताने गामे जाई महराज नी आगना थी हरी भक्तो त्यां थी पोत पोताने गाम जवा निकली गया महराज पार्षदो अने काठी भक्तो साथे त्यां थी निकलिया साबर मतीमा सववे स्नान कर्यू गोडाओने पन सारी रीते धमारी ने पछी पाणी पाई ताजा करी दिधा त्यां थी सुर्यास्त समये धोलका पधार्या महराज पधार्वाना हता ते खबर तेमने डबान माज मल्या हता एटले भक्तोय गाम शनगार्यू हतू शेरियो स्वच्छ करी पुष्पो वेर्या हता स्त्री पुरुषो महराजनू सामयू करवा भागोडे भेगा थया हता महराजे गाममा प्रवेश करयो अने भक्तोय जैनाद करयो पुरुषोय महराजने पुष्प हारो पहरावया स्त्रीयोय महराजने सोना चांदीना पुष्पोय तथा मोतिय वधावया महराज भक्तोना भावजोई प्रसन न थया महराज अश्व उपर थी उत्री गाड़ा उपर बेठक करी हती ते उपर बिराजया इटलामा चंद्रोदय थयो अने सभामा शीतर प्रकाश पत्राई गयो महराजे थोड़ी वात करी पछी हरी भक्तो घी रोटली साकर वगेरे लावया महराज जम्या अने संगने पन जमाड़ियो महराज त्यां रात रहा सवारे त्यां थी निकडी कोट हाव्या त्यां थी अर्णेज थैने जवारज पधार्या अहिना हरीवक्त आधार बारोट ने महराज ना दर्शन नी जंकना आती तेने दर्शन दः त्यां थी गुंदि, बडोल, खस्ता, रोजका, जींजर थैने भीमनात पधार्या भीमनात महदेव ना दर्शन करी कुंडल आवी रात रहा, त्यां थी महराज सारंगपूर जीवा काचरन दर्बारमा पधार्या सारंग पूर्मा मानावदर जईये छिए एटले अमें सव पाछा वड़्या महराज मयाराम भट्टनी वात रस पुर्वक साम्बणी रया हता मयाराम भट्टने तो पोते डभाण नावी शक्या तेनों खुलासो करवो हतो तेमने कहिँ महराज अमें मानावदर पहुँचया अने आपनी तपास करी त्यारे हरीवक तो ये कहिँ के महराज अहीं आव्याज न थी डभाण मा यगन चाले छे त्यांज बीराजे छे महराजे तेमने कहिँ पन तमारे आगण थी आवी जवुँँ जो ये ने तमे ना आव्या एटले यगनना खर्चनों हिसाब अमारे बापु भाईने सोपवो पड़ेओ महराज ए वात करे छे त्यां सामेथी बापु भाई आवता देखाया महराजे बट जीने कहिँ जुओ बापु भाई यगनना खर्चनों हिसाब करवा आवे छे इटलामा बापु भाई आवी गया महराज ने दंडवत करी पासे बेठा महराजे तैमने कुषण पूछा बापु भाई ये डभाणना यगनमाटे आनेल सिधानी सामगरियो तथा बीजी चीज वस्तूओनी यथा स्थाने पहुँचाडवानी व्यवस्था करी दिधी हती ते बधी हकिकत कही पछी यगनना हिसाबनी वाद करता कहिwn महराज हिसाबनो आकड़ो माण्ड्यो जेने जेने रकम चुकवानी हती ते बधी चुकवी दिधी छे आवकनों आकडोपन तैयार करयो छे रूपिया बे हजार खुटिया छे ते रकम मने अपाववानी आपे गोठोन करवानी छे ते सामड़ी महराजे मायाराम भट्ट ने कहिँ बट्जी आ बापु भाई ने बे हजार चुकवी दियो एटले भट्जी ये कहिँ महराज मारे हिसाब जोवो पड़े अत्यार सुधी मां आपे यगनों करया तथा बीजा उच्सव समया थया ते तमाम हिसाब हुँ राखतो हतो अने तेमा सर्भर थेई जतू हतू तो डबाणना यगनमा रकम केम खूटे हरी भक्तो तो हजारों नी संख्यामा आव्याहता एटले भेट पन एटली जावी हशने परन्तु महराजे कहिँ भट एम आपने तकरार न कराई तेने जे घरनी रकम चुकवी होई ते तो आपवीज जोईये एटले मायाराम भट्टे कहिँ भले महराज काले बधो हिसाब जोईने चुकवी आपीशुन सुराखाचर बापु भाईने सन्यास लेवरावे छे सुराखाचर पासेज बेठा हता ते आ सम्वाज सांबडी रहा हता तेने लाग्यू के बापु भाईने अणहकनी रकम पड़ाबवी छे पन तेना हाथ हेठा पाडवा जोईये सांजे महराज संतोनी सभामा बिर्याजय हता सुराखाचर जीवाखाचर तथा बीजा काठी भक्तोपन सभामा बेठा हता बापु भाई अने मयाराम भट यग्नना हिसाबनी बात करता हता एटलामा सुराखाचरे बापु भाईने पूछु बापु भाई, महभारतनी कथामा बिश्मनी प्रतीग्नाना वखान थाई छे अने द्रोना चार्यनी शुर्विर्ताना वखान थाई छे बिश्म पन शुर्विर्तो हताज, दुर्योधन्नो बधोज मदार बिश्म उपर जहतो तमने शुँ लागे छे? द्रोन स्रेस्ट के भिश्म? बापु भाई ये तरत ज कहिँ, स्रेस्ठ तो द्रोन ने ज कहवाई, तेमना मा अस्त्र, शस्त्र अने शास्त्र विद्यानी निपूनता हती आ साम्बली सुराखाचरे कहिँ, मने लागे छे के भिश्मन एस्रेस्ठ केवाई, ते क्षत्रीय हता, पन तेमना ब्रह्मचरियनू बढ़ विशेश हतू आ साम्बली बापुभाई छेडाई गया, तेमने कहिँ, तमने शुँ खबर पड़े, अमे ब्रह्मचर सौना गुरू, क्षत्रीयना अमे गुरू कहवाईए, अमारी तोले तमारू ग्नान न आवे सुरा खाचरे हाथ जोडी क्षमा मागी, तेने कहिँ, बापुभाई माफ कर जो, ब्रामन तो ग्नानी पन होई, अने वैरागी पन होई, अमारामा ए बे माईलो एके गुण न होई बापुभाई हस्या, तेमने कहिँ, क्या थी होई, ए गुणो तो ब्रामन ने जवरेला होई, पन आजे आपने आ गुणनू पार्खु लईए तमारामा ग्नान वैराग्य वगेरे गुणों छे, पन तमों हमना सन्यासी थाई जाओ, तो ए गुण साचा नहीं तो कहवा मात्र, अने जो तमे कहो, तो हुँ हमना साधू थाई जाओ भले अमे क्षत्रिय रहा, पन अमे माहराजनी दया थी, मायामा बंधाया न थी सुरा खाचरे जीनी आँख करता कह्यूं, काठी भक्तो सुरा खाचरनी आ गम्मत रस पुर्वक साम्बडी रहा हता बापु भाईने सुरा खाचरना शब्दो साम्बडी पानों चड़ी गयो, तेने तरतज कह्यूं, महराज आगना करे तो अबघडी सन्यासी थाई जाओ एटले सुरा खाचरे महराजने कह्यूं, प्रभु आगना करो, बापुने रंग चड़ी गयो छे महराज पन सुरा खाचरनी युक्ती जोई मंद मंद हस्वा लागया, तेमने कह्यूं, तेमना पत्नी रजा आपे तोज आपना थी आगना कराई ए साम्बडी बापु भाई बोल्या, अरे महराज एशूं बोल्या, पत्नीनी तो हमना रजा लईयाउं पन आ सुरा खाचरनी तैयार करवाना छे, आजे खरा खरीना पार्खा करवा छे, एम कही दूर बेठेला तेमना पत्नी पासे तेओ गया, तेने पूछी लिदू, तेने पन कहिँ, महराज नी मर्जी होई, तो सुरा खाचरने बोल्ता बंद करी दियो, थाई जाओ सन्यासी तरतज ते महराज पासे आवया, महराज घरना मानसनी रजा मली गई, ते सामढ़ी महराजे देवानंद सन्यासी ने बोला आवया, तेमने कहिँ, आ बापूभाईने सन्यास आपो, सुपात्र ब्राम्मन छे, त्याग खरे-खरा शोभावशे देवानन्दे बापु भाईनी चोटली कापी नाखी, जनोईनो त्याग करावयो अने भगवा वस्त्रो, दंड, कमंडलू आपया पछी अन्य ग्नातीना विप्रने त्या भिक्षा लेवा मूखलया भिक्षा लेवा आवया, महराजनी आगना थी ते भिक्षानू अन्य जम्या पछी सभामा आवीने बैठा, तेमने सभामा बैठेला सुराखाचर सामू जोयू अने गवरव थी हस्वा लागया पछी महराजने कहिऊं, महराज हवे सुराखाचर ना वैराज्यनी परिक्षा करो कहता हताने के अमे माया मन बंधाई है, हमनाने हमना साधू बनाओ एटले सुराखाचर तरते जुभा थे गया, बापु भाई पासे आवी तेमने दंडवत करया अने हाथ जोडी कहिऊं, महराज बापु भाई तो खरेखर वैराग्य वाड़ा के वाई, आपना वचने तरतज दिख्षा लेली धी, तेमने तो धन्य छे, अने तेमना माता पिताने पन धन्य छे तरतज बापु भाई ये कहिऊं, आवो हवे एई बैसी जाओ, तमे पन धन्य थेई जाओ, वार केम लगाड़ों छो सुराखाचर हजू हाथ जोड़ी राख्या हता, ते महराज तरफ पर्या, अने महराज ने कहिऊं, महराज, भणे बापु भाई थी जे थेऊ, ते अम्थी नो थाई आ साम्बणी ने बापु भाई ने जाने वीजडी पड़ी होई, ते वु वस्मू लागियू, तरतज ते उठ्या, अने महराज पासे जेई महराज ने कहिऊं, महराज, आ सुराखाचरे ठगाई करी, आवी ठग विद्या करे, ते भगत केम कहवाई एटले सुराखाचरे महराज ने कहिऊं, महराज, ठग विद्या तो एणे करी छे, अनहक ना रूपिया बे हजार लेवा हता महराज आ साम्बडी हस्वा लागया, बापु भाईने कार्मो घा लागयो होई, तेवूं वस्मू लागयू, मनमा तो समझी गया, के तेमनी ठग विद्यानू आ फड़ मली गयू, पण आ सन्यास केम पार पडशे पार का घरनी जेवी तेवी भिक्षा मलशे, ते गड़े केम उतर्शे, दसक्रोई ना भातने दाड हवे क्यारे खावा मलशे आ विचार थी, ते सभा माज, द्रूसके द्रूसके रोवा माण्या, तेमना पत्नीये पन रुदान आद्रियू, महराज तेनी मुंजवन समझी गया, महराजे तेने छाना राखता कहिँ, बापु भाई, मुंजाशो नहीं, तमारे जेतल पूर्मा रहवू, तमारे पत्नी रांधिया पे, अने तमारे ते जमवू, एटली तमने छूट, बापु भाईने माटे आ कार्मो घा हतो, पण हवे तो काई उपाई नहातो, त्याथी तेमना पत्नी साथे, ते जेतल पूर्गया, मीणा पर्मा आवी वचेरी छे, महराज बीजे दिवसे कारियानी पधार्या, माचा खाचर, वस्ता खाचर वगेरे महराजना दर्शन्ती राजी थे गया, महराज डोलिया उपर बिराजमान थया, पार्शद ने कहिँ, गोडाने खीले बांधो, पावरो चड़ावो, पछी महराजे भात भातना गोडा गोडियोंनी वात काड़ी, काठियोंने महराजनी वातमा रस पड़ेो, गनाननी वातो थाई, त्यारे काठियों जोले चड़ पण घोडानी वात थाई, त्यारे सतेज थाई जाई, महराजने पण तेमने सवने, तेमनी रूचीनी वातो करी, पोतामा विशेश हेत करावूं हतू, पछी काठी भक्तो सामू जोई बोलिया, एवी सोजी घोडी, हजू सुधी अमे जोई न थी, जे क्यारे ये तोफान न करे, रेवाल चाल मां पेटनू पाणी पण न हले, बहुज उंची जातनी एवी वचेरी, जो खुमान के खाचर दरबारों मां होई, तो जोता रहूंू, मिना पर मां एवी वचेरी छे, एवू साम्भ़ियू छे, तो तपास करता रहे जोू मा चा खाचर अचिन्त्यानंद स्वामी बने छे, महराज कार्याणी मां त्रण चार दिवस रहा, ते दर्मियान एक दिवसे तेमने मांचा खाचर ने पोतानी पासे एकान्तिमां बोलाव्या माचा खाचर आवया अने महराज सामे हाच जोडी ने उभा रहा महराजे तेमने कहिँ बापू आ वस्तो केम तमारी फरियाद करे छे तेना उपर तलवार लईने फरी वड़या ते साची वात माचा खाचर समझी गया के महराज सुधी वात पहुँची गई छे क्षत्री यनू खमीर होवा छता महराज पासे पोताना मननो काबू ते राखी शक्या तेने धीरे रहीने महराज ने कहिँ आपनी पासे पेट छूटी वात करीश महराज मारी भानेज सीतबाने वस्ता वेरे परणावी छे तेने आ एक स्त्री करी त्यारे जगतनी बीजी तमाम स्त्रीव मा बहन थैगई छता वस्तो बीजीवार परणवा तैयार थैओ छे ते पोते मानेली बहननी साथेज लगन करे ते पाप नहीं महराज बदो मामलो समझी गया माचा खाचर नैस्टिक ब्रह्मचारी हता जीवनमा ब्रह्मचरियना धर्ममा तमाम धर्मों आवी गया एवी तेमनी समझन हती ग्रुहस्थे आगना प्रमाने एक स्त्री करी होई पन छता ते ब्रह्मचारी ज कहवाई पन बीजी श्त्री करवा संकल्प करे एटले ते पोता ना धर्म मा थी पड़यो जानवो माच्या खाचर आ प्रमाने समझता हता सीतबा तेमना भाने जहता तेना उपर बीजी श्त्री वस्ता खाचर लावे तेनू तेमने दुख न हतू परन्तु जेने पोते मा बहन गणी होई, एवी अन्य स्त्रियों माथी कोईने लावीने घरमा बैसारे, ते पाप कहवाई, तेनु तेमने दुख हतु महराज तेनी वाज सांबली अंतरमा हर्खाया, पुराण ना रुशी मुनियोंने पन स्त्रियों थकीज विग्णू आव्या हता, तपभंग थया हता जारे आजे, आक्षत्रिय वीर, पोते नैस्ठिक ब्रह्मचर्य पाली, पोताना संबन्दे अन्यपन पोत पोताना धर्ममा रहे, ते वो आग्रह सेवे छे महराजने संतोष थयो, पोताना संबन्दे काठियोंनू अपुर्व परिवर्तन थै रहे हतू, मोटा मोटा रुशी मुनियों, पोताना तपथी जे सिद्ध न करी शक्या, ते आक्षत्रिय वीरो, महराजना स्वरूपना ग्नान थी, अने तेमना प्रत्तेनी संपुर्ण आ तमे तलवार हाथ मालेईने आवडो क्रोध करेओ, ते तमने शोबे, तमे तो अमारा वच्चने त्यागी थैने भूजमा आवी गया हता, एटले हूं तो तमने हजू पन त्यागीज देखूं छू, आ कारियानी गाम, के माचो नाम, ए बदू मिथ्या छे, माचा खाचर आ साम्बली स्तब्ज बनी गया, तेमनी आखो भीनी थैई गई, तेमने हाथ जोडी फरी कहिँ, महराज, क्रोध करेओ तेनी माफी मागू छू, पन वस्तो उठीने आप आप करे, ते मारा थी देखाई नहीं, वड़ी सीतबा, अने तेमना दिकरा मानसूर माजिक बैसी गया, महराजे तेना वासामा हाथ फेर व्यो, पछी कहिँ, बापू, सीतबा अने मानसूर नी चिन्ता अमारे मां थे, पन तमारे हवे वस्तानी आडे आप मू नहीं, एटलू कही, महराजे पार्षद ने बोलाव्यो, तेने कहिँ, माचा खाचर ने आजे पहराववा छे, माटे अलफी लावो, अने बीजा भगवा वस्त्रो लावो, अलफी अने बीजा वस्त्रो पार्षद लई आव्यो, एटले महराजे माचा खाचर ने कहिँ, लिओ, आ भगवा वस्त्रो पहरी लिओ, आज थी तमे माचा खाचर मटीने अचिंत्यानंद स्वामी बन्या, माचा खाचारे तरतज तेना वस्त्रो उतारी नाख्या, भगवा वस्त्रो पहरी लिधा, पची महराजने दंडवत करया, महराजे तेने माथे पोताना बे हाथ मुक्या, पची कहिँ, स्वामी, हवे आ संत मंडळ कानम देश मा फरवा जाई छे, तेने लई आप पन पधारो, अचिंत्यानंद स्वामी तैयार थे गया, महराजने संतोष थयो के पाका हरीवक्तनु लक्षण माचा खाचरे सिद्ध करी लिदू हतू, सव दर्बारो पन माचा खाचरने नमी पड़या, एभल खाचरे कहिँ, महराज डबान मा भारे यगन थे गयो, मह महराज ते सांबली हसया, महराजे कहिँ, एवा यगन तो अमे वर्षो वर्ष करिये, यगन करवामा मोटाई न थी, यगन ए विश्णूनू स्वरूप छे, विश्णू ए कहला धर्मों प्रवर्ताववा ए यगननों हेतू छे, तेमा अहिंसा धर्म मुख्या छे, एटलू महराजे मुक्तानंद स्वामी, भाई रामदास, तथा ब्रह्मानंद स्वामी वगेरे ने बोलावया, अने कहिँ, गुजरातमा तपास करो, यगन करवामाटे कहिँ शहर स्रेस्थ छे, त्यारे तेमने कहिँ, महराज, जेतलपूर जेवूं कोई स्रेस्थ स्थल, यगन ताटोप, अने वली तड़ाव, गामना लोकोपन भाविक, एटले उतारा, पाणी, अने मंडप तथा रसोईनी व्यवस्था, त्यां सारी थाई शके, ए साम्बली महराजे कहिँ, जेतलपूर शहर तो सारूं, पन अम्दावादनों सुबो द्वेशी छे, ते तेमा विग अमें तेमने पूछिँ हतू, के यग्नमा पशुबली होमी, ते यग्न शेश मास जे खाई, मध्य पीवे, ते ब्राम्मन कहवाई, त्यारे तेमने कहिँ, एवाजे होई, तेमने मलेच्छज कहवाई, आ शब्दो वामाचारी ब्राम्मनों साम्बलया, अने अम्दावाद ना सूबा सुधी पहुचाड़या, तेमा थी आपणने भारे उपाधी आवी, परन्तु संतोय कहिँ, महराज, आपणे तो यग्न करीने ब्राम्मनोंने जमाडिये छिए, तेओ तेमनाज भाणामा पाणो केम नाक्षे, महराज आ साम्बली रहा, तेमने कहिँ, भले, तमा अलैया खाचर ने महराज वस्त्रो भेट आपे छे, कारियानी थी नीकडी, महराज जिन्जा वदर अलैया खाचर ना दर्बारमा पधार्या, अहीं गडपूर्थी जीवा खाचर पन आव्याहता, अहीं महराजे डभाणना यग्ननी तमाम वाज सवने सभामा कही, अलैया खाचरे कहीं, महराज सोनेरी साज साथे जरियान वस्त्रो पहरी अश्व उपर बिराजमान थाया, त्यारे सवने अपार शोभा जणानी, एटले जीवा खाचरे कहीं, महराज अमने एवा दर्शन करावो, महराजे तरतज पार्शदने घोडो तैयार करवा कहीं, पोतेपन सूरतना हरीभक्तो ए अरपन करेल वस्त्रो पहरी तैयार थाया, अश्व आवयो, एटले महराज तेना उपर बिराजमान थाया, महराज नू आस्वरूप जोईने, सवने महराज मां अधिक दिव्यताना दर्शन थाया, अश्व उपर थी उत्री, महराजे जरियान वस्त्रो उतारया, पछी ते वस्त्रो अलईया खाचर ने भेट आपी दिधा, बीजे दिव से महराज त्यां थी गडपूर आववा निकड़या, जीवा खाचर तथा बापू एभल खाचर वगेरे सन्मू खावया, महराज नी साथे किशोर दादा खाचर ने जोईने सवने आनन्द थयो, महराज एभल बापूना दर्बार मा रहया, बेतरन दिवस थया, एटले महराजे निकड़वानी तैयारी करी, परन्तु जीवा खाचर ना अग्रह थी रोकाया, तेमना अग्रह थी, महराज तेमना दर्बार मा पधार्या, अहीं बेतरन दिवस रोकाई ने करियाना पधार्या, करियानामा वसंत उत्सव, आशाडी सम्वत 866, करियानामा देहा खाचर, तथा मीनबाई माना अग्रह थी, महराजे वसंत पंचमीनो उत्सव करवानू नक्की कर्यू, हरी भक्तोये उत्सवनी तैयारियो करवा मांडी, महराजना सानिध्यमा, तेमना अंतरपण, वसंतना संबंधे व्रुक्ष, वेलियो पांगरे, तेम पांगरवा मांडया, वसंत उत्सव धाम दून्थी महराजे कर्यो, प्रसंगे प्रसंगे, पोतानी मुर्तिनु सूखाप्ता महराज, भक्तोना रदैमा, योगना साधनो थी पणजे सिद्ध न थैशके, तेवी पोताना स्वरूपनी जांखी सिद्ध करावी रहा हता, योग थी पन अधिक, एवु आ दिव्य सत्संगनु साधन, पर्मात्मान स्वरूपनु अंतर्मा अनुभव ग्नान प्रक्टाववा माटे स्रेश्ठ हतु, बीजेज दिव से महराज करियाना थी निकली, राइपर, कोटडा, बंधिया, गोंडल, जेतपुर, धोराजी थैने जमना वडे पधार्या, त्यां थी दूधी वदर थैने कंडोर डे पधार्या, लांबी मुसाफरीनो थाक, कालावड मा भक्त जादवजीने त्यां उतार पोताना अक्षरधाम गुणातितानंद स्वामीनु आ मोसाड हतु, अहीं तेवो मामाने घेर रहवा आउता, महराज ने तेथी अहीं वधारे रूच्यू, कालावड थी महराज निकलया, त्यारे साथे आवेला सखाओने रजा आपी, अश्वपन तैमनी साथे मोकली जो, केवण मोड जी ब्रह्मचारी ने साथे राख्या, अने बीजो एक सेवक साथे राख्यो, पछी मोडामा रणमल जी ने त्या रात रह्या, त्या थी नारायन भक्तने घेर अलैया पधार्या, अलैया थी भादरा पधार्या, अहीं डोसा भक्त, वशराम भक्त, रतना भक्त वगेरेने महराजना दर्शन्थी आनंद थयो। महराजे तेमने कहिऊं। मोडजी भक्तने धाम धूम्थी डभाणमा भागवती दिक्षा आपी गुणातितानंद नाम पाड़ियू। तमने तेमनो जे महिमा कहो छे, ते अंतरमा राख जो। अने वक्त आविये प्रगट कर जो। करता ने पोताना स्वरूपनू ग्नान आपता, अवीरत फरता, हमीर सर्मा स्नान करता अने खुल्लामा सभा करता। आथी महराजने शरीरे ठंडी चड़ी गई, सुन्दरजी भाईने घेर पधार्या अने ताव आवियो। अमे आराम करशूं, एटले माया तेनी रमत मांड शे। महराजे मुक्तानन्द स्वामी ने बोलाव्या अने पोतानी नाडी बतावी। स्वामी ये नाडी जोईने कहूं, महराज, शरीरमा ताव छे, तो हवे विचरन थोडू बंद करी आराम करो। महराज आ साम्बली हस्या, तेमने कहिऊं, स्वामी, अमें आराम करशूं, एटले माया तेनी रमत मांडशे, तेतो लाग जोईनेज बैठी छे, अर्धी घडी पन जीवने छोडवा तैयार न थी महराज ना वचननों मर्म स्वामी समझी गया, तेओ पन समझता हता कि सत्संग निरंतर करवोज जोईये, तोज जीव मां बढ़ आवे, नहीं तो अनेक संकल्पो थाई, ने जीव भ्रस्ट थाई जाई जीवने अमारी मोटाई समझवी कठन छे, मुक्तानन्द स्वामी ने विचार करता जोई महराजे तेमने कहिऊं, स्वामी, ताव छे तो एकांतमा आसन होई तो ठीक पड़े, एटले मुक्तानन्द स्वामी ये सुन्दर जी भाईने वाद करी, तेमने तरतज सामेना डेला उगमनी कोर्नी ओसरी हती, त्या महराजने माटे ढोलियो पत्रावी दिदो, अने त्या बिजानी अवर्जवर बंद करी दिदी, अहीं आवी महराजे स्वामी ने कहिऊं, स्वामी, चार शेर राता मर्चा अने चार शेर खाटू दही मंगाओ, अने बाजराना ताजा बटावया, पछी दही मा नाखी, दही अने रोटलो महराज जम्या, स्वामी अने सुन्दरजी भाई आ जोई रहा, सुन्दरजी भाई ये हाथ जोडी कहिऊं, महराज आप तो स्वयम भगवान छो, बाकी बीजो कोई होई, तो आवा ताव मा खाटू दही अने मर्चा खा एटले उकलीज जाई, महराज आ सामडी हस्या, पछी तेमने कहिऊं, जीवनी शक्ती अती अल्प छे, तेने अक्षर ब्रह्म जेवा समर्थ करी देवा माटे तो अमें प्रगट थया चीए, वडी गोलोक आदी धामों, तथा अक्षर धाम पन अमारा दीठामा आवे छे, परन्तु जीवने अमारी एवी मोटाई समझवी कठन पड़े छे, सुन्दरजी भाई तेथा मुक्तानंद स्वामी आ वात सामडी रहा, तेमने लाग्यूं के महराजे अती मर्मनी वात कही, परन्तु तेवी स्थिती थाई, तोज महराज नी आ वातनू रहस्य समझाई, मान कुवा मा, थोड़ा दिवस भूज मा रही महराज मान कुवा पधार्या, अहीं आदा भाईना दर्बार मा उतारो करें, महराज कछ मा पधारे एटलो समयज त्याना हरीवक्तोंने सत्संग नो योग रहे, महराजना दर्शन अने सेवानो लाब मले, तेथी कछना गामे गाम थी हरीवक्तों, दर्शन अने सेवा समागम माटे मान कुवा मा उम्ट्या हता, अहीं दर्बार मा महराज उगमने मुखार्विंदे ढोलिया उपर बिराजमान थया हता, संतों महराज समक्ष पखवाज तथा जांजना नाद साथे किर्तन भक्ती करी रहा हता, किर्तन भक्तीनी समाप्ती करावी महराज सभामा वात करी, भगवानने राजी करवा माटे पुर्वे मोटा रोशिमुनियो तथा राजाओ ये तप करया छे, ताड, तडको, के वरसादनी धाराने तैमने गण्या न थी, देहने खोटो करी नाखी अनन्त साधनों करया छे, माटे जे देहना भावने गणे नहीं, अने हुँ आत्मा छु, अक्षर छु, अचेद्य छु, ब्रह्म छु, एम मानी, देहना सुख दुखे सुखी दुखी न थाई, त्यारे ज भगवाननी प्रसन्नता थाई छे, देहना सुखनों त्याग करी, भगवानना सुखनी अपेक्षा राखवी, परन्तु मनमा एवो भाव न राखवो, के मान्दा पडिशु, त्यारे चाकरी कौन करशे, कारण के जेम्णे माताना गर्भमा जठराग नीथी रक्षा करी छे, तेज आपनी रक्षा करशे, ए प्रमाने वातो करी, एटलामा आदाभाई महराजने जम्वा तेडवा आव्या, अमे सर्वे मतपंथ जोईलिधा, महराज मान कुवा मा बे दिवस रही, त्यां थी काडा तड़ाव पधार्या, अहीं रामानन्द स्वामी नी ओरडी मा गादी तकिया उपर पुर्व मुखार्विंदे बिराजमान थाया, संतो पन महराजनी आगनाथी कच्छमा आविगया हता, अहीं महराज साथे मुक्तानन्द स्वामी, व्यापकानन्द स्वामी, स्वरूपानन्द स्वामी, सुखानन्द स्वामी, कृपानन्द स्वामी, तथा विरक्तानन्द स्वामी वगेरे हता, काड़ा तड़ावना हरीवक्तो सुथार भिमजी भाई, हरभम भाई, मनजी भाई, रवजी भाई वगेरे पन सभामा हता आ सभामा श्रीजी महराजे वात करता कहिँ अमे सर्वे मत पंथ जोईलिधा परन्तु कोई मतमा उपास ना छे तो आत्मग्नान नथी अने कोई मतमा आत्मग्नान छे तो त्याग अने उपासना न थी परन्तु आपणे ते बन्नेनू प्रतिपादन कर्यू छे आत्मग्नान एटले पोताना आत्मानी अक्षर ब्रह्म साथे एकता कर्वी अक्षर ब्रह्म साथे एकता करी पुरुषोत तमने सर्वो परी आपनों एवो संप्रदाई, वेद, शुरूती, स्मृती अने पुराणना सिध्धान्तों ने अनुरूप छे, अने कोई प्रकार्नी तेमा खामी नथी महराज ने रवजी सुथार, तथा हर्भम अने भीमजी भाईय कहिँ, महराज आपना प्रताप्थी घरमा दाना घणा छे, अने आप बार मास बिराजी ने समया करो, ने आवी वातो करो, तोपन खूटे तेम नथी माटे आप अहीं रोकाव, अने समया उत्सव करी, अमने लाभापो, महराज तेमनो भाव जोई राजी थया, पची हर्भम सुथारे कहिँ, पन महराज, अमारे अहीं पाणी राखवाना माटीना गोडा गोडियूं मनता न थी, एटले ते मुश्केली छे ते सामबली महराज उठ्या, अने बोल्या, चालो, हूं तेनो उपाई बतावूं, एम कही फळी माँ पधार्या, अने कहीं, आ ठेकाने खाडो खोदो, पची धोली धोल लावी, आजू बाजू अने नीचे तेनू लिपन करो, पची लुगडू होजनी माही चोटाडीने पानी भरो, आ प्रमाणे महराजे सूचने आपी, कथामा कोई ये उंगुँ नहीं, बीजे दिवसे होज तैयार थेई गयो, महराजे ते दिवसे त्यां कथा करवानू नक्की कर्यू, संत हरीभक्तो आव्या, महराजे प्रागजी दवेने पाट उपर बेसार्या, कथानी शरुआतमा महराजे सौने कहिँ, भगवाननी कथा जे सांबले छे, तेनामा जागरूती आविजाई छे, पोताना अंतरना दोशोनू जान पणू तेने रहवा मांडे छे, जेम चोकिया तो, रातरे जागो जागो एम कही सौने जागता राखे छे, तेम भगवाननी कथाम एवो चमतकार छे, के जान पणू सहजे रहवा मांडे छे, माटे कथामा कोई ये उंगु नहीं, अने जे उंगु शे, तेने बाहर काडी मुक्षू, एटलू कहीने कथानी शरुआत करावी, एटलामा मुक्तानन्द स्वामीने जोलू आवियू, ते जोई महराजे कहिँ, मुक्तानन्द स्वामीने विशे अमारे गुरू भाव छे, पन अमे तो गुरूने पन कहिए, एम कही महराजे मुक्तानन्द स्वामीने कहिँ, स्वामी, कथामा जोलू आवियू, माटे बाहर जाओ, मुक्तानन्द स्वामी तरतज बाहर गया, थोडी वार थाई, एटले श तेथी महराजे तेमने कह्यूं स्वामी उठो आत्मानंद स्वामी तरताज उठ्या अने बाहर गया पछी महराजे कह्यूं जुओ आ आत्मानंद स्वामी उंगता न हता पण कह्यूं एटले तरताज उठ्या वचननी मोर्ती छे जमवानों समय थयो एटले कथानी समापती करा अने बहार मोकलेल त्रणे संतों ने बोलावया आपने केवल संप्रदाई स्थापवा नथी आवया जम्या पछी महराजे संतों नी सभामा वाद करता कहिँ शास्त्र कारोय शास्त्रों रच्या एमा नियमों पाडवानू घणू लख्यू छे परन्तु अत्यार सुधी कोई ये ते नियमों पाडवया नथी अने पोताना शिश्यों पासे पड़ावया पड़ नथी माटे आजे तो सर्व शास्त्रों मा जे वात लखी छे ते अमारे तमारी सवनी पासे पड़ाववी छे महराजना आवचन सामड़ी सव संतोय कहिँ महराज आप जेम कहशो तेमज अमारे करूँँ छे संतोनी आगना पाडवानी ततपरता जोई महराज बहुज प्रसन न थया पछी बोल्या आपने प्रुथ्वी उपर आव्या छिए ते केवड कोई संप्रदाई स्थापवा नथी आव्या परंतु शास्त्र कारोए भागवत धर्मनी जे वात शास्त्रों मा लखी छे ते धर्मनू स्थापन करवा आव्या छिए ते धर्मना आंगो, धर्म, ग्नान, वैराग्य अने भक्ती, आ चारे लोको पासे सिद्ध करावी, तेमनू आत्यंतिक कल्यान करवू छे एटलू कहीने महराजे संतों ने कहिूं, तमारे एक एक संते, दस हजार जीवोनू कल्यान करवूं, एवो नियम आजे लियो ते सामढ़ी निश्कूडानंद स्वामी बोल्या, महराज, आ जन्मे पूरू न थाई तो, एटले महराज हस्या पची कहिूं, तो बीजो जन्म लईने पण, ते नियम तो पूरो करवोज पड़े पची महराज है कहिूं, अमारे आ देहे करी ने असंख्य जीवोना कल्यान करवा छे, ते सारू अमे प्रगट थया छिये एटले मुक्तानंद स्वामी है कहिूं, महराज, आप तो संकल्प करो, एटले असंख्य जीवोना कल्यान थेई जाए पण केवल संकल्प थी भक्तोने अमारा स्वरूपनु सुख न आवे ने, एटले अमारा स्वरूपनो संबंध करावी, तेमना मनोरथो पूरा करी, तेमनु कल्यान करवू छे आ साम्बली सव संतो राजी थया तेरामा भागवतनी कथा थोड़ा दिवस अहीं रोकाई ने, महराज फर्ता फर्ता, तेरा, नोंधा सुथार ने त्यां पधार्या अहीं महराजे संतना मंडल पन बोलाव्या प्रागजी दवे पासे, श्रीमत भागवतनी कथा वंचाववानों विचार कर्यो महराजे कहिँ, अहीं एकांत स्थान छे, माटे अहीं एक मास रही, ग्नान गोस्थी कर्वी छे फागणनों फूल दोलनों उत्सव भूजमा करीशुँ महराजनी आ वाद साम्बली, सव संतो हरीभक्तो राजी थे गया प्रागजी दवे महराजनी साथे रहता, अने महराजनी आग्ना प्रमाने, श्रीमत भागवत, तथा अन्य पुराणों नी कथा वांचता तेमनी उमर नानी हती, कंठपन मधूर हतो, वड़ी महराजनी द्रस्ती तेमना उपर पड़ी गई हती तेथी तेमनी कथामा सउने रस पड़तो, छता कोई संत, जो कथामा उंगता देखाई, तो महराज तेमने जागरत करी देता महराज कहता के आवी कथा वंचाती होए, तेमा उंगशो, तो अन्तरमा प्रभात क्यारे थशे आत्माना प्रकाशना भेद कथामा आत्माना स्वरूपनी वात आवी, एटले परम चैतन्यानंद स्वामिय प्रश्ण पूछो महराज, आत्मा सत्य है, और एक ही है, तो सब में एक सर्खा दैवत होना चाहिए आ सामबडी महराज हसया, पची बोल्या, आत्मा सत्य छे, पण एक नथी अनन्त छे दीवो छे, तेने अगनी कहवाई, मशालने पण अगनी कहवाई, विजणीने पण अगनी कहवाई, अने वडवा नळने पण अगनी कहवाई परंतु दरेकमा प्रकाशना भेद छे, तेम आत्मा आत्मामा पण भेद छे आत्माने जेटलो मायानो संबंध विशेश तेटलूं तेनू सामर्थ्य ओचू ए संबंध जेम जेम ओचो थतो जाई आत्मा शुद्ध थतो जाई तेम तेम तेनू सामर्थ्य वधतू जाई महराजने कथामा खूब रस पड़तो एटले वारम वार हरे हरे बोलता एक मास भागवतनी कथानों सवने लाभापी, महराजे कथानी पुर्णा हुती करावी पछी मद्याहने सवने जमाडया, अने संतों ने कहिँ संतो, तमें हवे चालवा मांडो, अमें पाछर्थी आविये छिये महराजे पोतानी मोजडियो, ब्रह्मनने आपी गिधी, फागणनों ताप शरू थेई गयो हतो संतो उघाड़ा पगे चालता हता, प्रुथ्वी ताप थी धगी गई हती अने संतो प्रुथ्वी उपर पग मांडे, अने तरतज उपाडे, एम उतावडी चाले चालता हता महराज पाछण आवता हता, तेमने जोयूं के पोताना संतो पगे बड़े छे पोते मोजडियी पहरी हती, ते तरतज काडी नाखी अने साथे चालता ब्राम्मन ने आपी दिधी, अने उगहडा पगे, पोते पन संतो नी जैम चालवा लागया महराज तो उतावडी चाले चालता संतो नी आगण थेई गया, अने दूर जई, एक बावणना व्रुख्ष नीचे बिराजया इटलामा संतो आवी गया महराज पोताना चरणना तड़ामा हाथ फेरवता हता महराजे पोताना चरणारविंद बतावी ने संतो ने कहिँ तमने जोडा न पहरवाना नियम आप्या छे, ते नियम आजे अमे पन पालेओ त्यारे संतो ये कहिँ महराज, आप तो नियम्थी पर छो, आपने कष्ट वेठवानू होई नहीं ते साम्बली महराजे कहिँ पन तमारा पग बढ़े, एटले में जोड़या पहरा होई, तो पन महरा पग बढ़े एम कही ने, महानू भावा नंद स्वामी ने पूछिँ, तमारा पग केवा बढ़या त्यारे तेमने कहिँ, महराज, अमदा वादमा चैत्रना ताप मा जोड़ी मागवा जतो त्यारे जे नोता बढ़या, ते आजे बढ़या छे आ साम्बली महराजनी आखमा आसु आवी गया पछी बोलया, तमने जे नियमों आपया छे, ते केवड तप करवा माटे नथी आपया परन्तु देहना भाव थी पर थई, आत्माना भावने पामवा माटे आपया छे देहना सुख दुखने गणू नहीं त्या थी महराज संत मंड़ साथे चालया, अने थोड़ा दिव से अन्य गामों मा विचरण करता भूज मा सुरजबानों मनोरत पूरो करवा फूल दोलनों समयो करवा पधारया भूज मा फूल दोलनों उत्सव, आशाडी समवत अधार सो छांसट विश्वेश्वर भट्टना दिकरी, सुरजबाये भूज मा पोताने त्या फूल दोलनों उत्सव करवा महराजने विरंती करी हती परन्तु महराजे तेमने पूछिव हतू, तमे सांखे योगी छो, अने आ उत्सव मातो, संतो हरीबक्तो घणा आवशे, अने घणो खर्च थशे माटे सांखे योगी स्त्रियोये पोतानी त्रेवड जोईने संकल्प करवो महराजनी आ वात्मा मर्म हतो, सांख्य योगी स्त्रीपासे जीवन निर्वाह जेटली मूडी होई, अने ते खर्चाई जाई, पछी तेने पोताना जीवन निर्वाह माते अन्य उपर आधार राखो पड़े आमा कोई वखत पोताना धर्ममा विग्णा आवे, सूरजबा आ समझी गया, तेथी तेमने तरतज कहिँ, महराज, आपना प्रताप थी, मारे त्यां कोई वात्नी खोट न थी, माटे आप आगना करो, तो हूँ तैयारी करूँ महराज तेनी श्रद्धा अने भाव जोई प्रसन्न थया, सूरजबाए घेर आवी, तेना भाई उदैराम, तथा बहन अम्रुतबा, तथा खुशालबाने वात करी, ते ओपन राजी थया, ने उत्सवनी तैयारी मां सव मंडी पड़िया महराज भूज पधार्या, गंगाराम मल्लने घेर उतारो करेो, सूरजबाना भाई उदैराम, महराज पासे गया, अने उत्सवनी तमाम तैयारियो थैई गई छे, ते वात महराज ने कही महराजे तेमने कहिँ, अमे पन बधेज कागलो लखी दिधा छे, एटले संतो हरीभक्तो ना संग, हवे एकमे दिवसमा आववा मांडशे रंग उत्सव माटे, केसुडो, कसुम्बो, पतंग, तथा सोरंग वगेरे मंगाव्या रंग भरवा मोटी कोठियो मंगावी, सुन्दर जी भाईने घेर थी, सोना रूपानी पिछकारियो मंगावी, तेमज नाना पात्रो पन मंगाव्या महराज माटे सुन्दर आभूशनो पन तैयार कराव्या देवोने पन दुरलभ एवो उत्सव, पोताने आंगने उजवाई छे, तेनो सवने आनंद हतो भगवान श्रीकृष्ण, व्रज्मा गोपियो साथे रास रम्याहता, ए भागवतनी कथा सांभडताज, भक्तिनो उन्माद चड़ी जाई छे त्यारे आतो, साक्षात परभ्रम्म पुर्षोतम नाराण, मनुष्य स्वरूपे पधारी, पोताना भक्तों ने, पोताना संबंधनू प्रत्यक्ष सुख आपे छे, ते केवा अहोभाग्य कहवाई संवत अधार सो चांसठना फागणनी पुर्णी मानो दिवस आवी गयो प्रातह समये, महराज राम कुंडमा स्नान करवा पधार्या, संतो हरीबक्तों साथे जड़ क्रीडा करी पची सुन्दर श्वेत वस्त्रो धारन करी, महराज सूरज बाने घेर पधार्या अत्रे देवार्चननी विधी करी, महराज रंग रमवा तैयार थे गया संतो हरीबक्तों न संग आवी गया हता, एटले जूत मोटू हतू महराज पासे भट उदैराम, तथा वल्लवराम, तेमज महता गणपतराम, भट महिदास, वगेरे रंग ना माटला मुक्या सुवर्ण नी पिचकारी महराज ना हाथ मा आपी, गुलाल ना तोपला पन, महराज नी पाट पासे मुक्या महराज ये सुवर्ण नी पिचकारी भरी, संतो हरीबक्तों उपर रंग छाट्यो गुलाल ना गोटा उडाड्या, महराज पाट उपर उभा थे गया नाखी नजर ना पड़े एटला समुह उपर महराज पिछकारी भरी भरी ने रंग छाटवा ला गया हरी भक्तो पण उत्सवना आनंदमा भिंजावा ला गया अने महराज ने भिंजववा ला गया एक आएक महराज होडी ना पदो गावानू शरू करियू ताली वगाडता जाए अने मुक्तानंद स्वामी प्रेमानंद स्वामी रचेला पदो गाता जाए हरी भक्तो पण आ पदो जीलवा ला गया पिछकारी ओथी रंग छंटा तो हतो गुलाल ना गोटा आकाश चड़या हता अने होडी ना पदो नो नाद दिशाओ गजवतो हतो भूजना भावीकोने लाग्यूं के पोतानू शहेर आ उत्सव थी धन्य बनी गयू श्रीजी महराज अने तेमना संतोनी पदरज थी पावन बनी गयू भगवानना मानूशी स्वरूपमा दिव्यता देखवी ते कठण हतू परंतु प्रसंगोनी अध्भूत ता एमनी दिव्यतानो अनुभव करावती हती अंतरना संकल्पोनो विराम तेमनी मुर्तीना चमतकारनी प्रतीती करावतो हतो जेने अनुभव थाई छे तेने आ दिव्यता जोवानी द्रस्टी प्राप्त थाई छे भगवान आजे रंगे रमता हता अक्षर धाम प्रुथ्वी उपर प्रगट थयू हतू रंग एटलो रेडायो के प्रुथ्वी लाल थाई गई गुलाले आकाशने रक्त वर्णू करी दिधू रंगे रंगायेला हरी भक्तो पन रंग बेरंगी गुलाबना छोड़नी जेम शोबता हता महराजे ताली पाडी अने रंगोत सव बंध थयो महराज अश्व उपर बिराजया अने सखा सहीत महदेव वाले नाके थयीने हमीर सर सरोवर्मा स्नान करवासारू पधार्या सखा साथे सरोवर्मा घणो समय जड क्रीडा करी महराज बाहर निकल्या ब्रह्मचारिये महराजनू शरीर लूच्यू सफेद वस्त्रो पहरवा आपया महराज अश्व उपर बिराजया अने वाजते गाजते सूरज बाने घहर पधारया अही सुन्दर ढोलिया उपर बिराजया एटला मार थाड तैयार थयो एटले जम्वा पधारया पछी संतो हरीभक्तों ने पण सारी रीते अनेक प्रकारना पकवानों जमाडया सांजे महराज सभाकरी बिराजया त्यारे सूरज बाए महराजनी आग्ना मागी के पूजा करवानों संकल्प छे महराजे सम्मती आपी एटले सूरजबा हाथमा जर्यानी वस्त्रों तथा रुपियाना थाड भरी तेना भाईयों साथे आव्या महराज नी केसर चंदन वगेरे उपचारो थी पूजा करी पुष्पना हार पहरावया जर्यानी वस्त्रो महराज ने धरावया रुपियाना थाल महराज समक्ष मुक्या पछी तेमना भाईयो ए संतोनी पूजा करी बीजे दिव से सूरजबाए पुष्पो मंगावी फूलनो हिंडोलो तैयार कर्यो महराजे सूरजबाए आपेलो जर्यानी पोशाक धारन कर्यो हिंडोलामा बिराजया संतो हरी भक्तोय महराजने सारी पेठे जुलावया हिंडोलाना पदो गाया जान्ज म्रुदंग वगाडी उत्सव कर्यो उत्सवनी समाप्ती थाई अने उत्सव घेला भक्तो बावरा बनी गया हवे जवू पडशे आवो लाव फरी क्यारे मणशे महराजे तेमनो संकल्प जान्यो अने कहिऊं हवे कच्छना हरी भक्तो हरी जयन्ती ना उत्सव उपर अहीं आवे त्या सुधी अमे पन तमारा गामे आवी ने तमोंने सुख आपीशुं अमारा उपर दया राख जो संगने जमाड़ो सुरजबाये तथा तेमना भाईयोय महराजने प्रसन्न करी दिधा सेवामा कोई खामी राखी नही महराजे पन तेमनो भाव जोई हरी भक्तोंने रंगे रमाड़्या उत्सवनी धूम मचावी पछी संगने विदायापी ते वखते कंथ कोटना कचरा भक्त तथा धमडकाना अदोजी मांडवीना सुन्दरजी शेट बड़े दियाना क्रुष्ण भक्त अने रतना भक्त तेमज मान कुवाना कणबी शियानी वश्राम भक्त वगेरे जती वक्ते महराजना दर्शन करवा आव्या महराजनी रजा लेता कह्यूं महराज अमारा उपर दया राख जो ते सांबली महराजे पन हस्ता हस्ता तेमने कहिँ तमे पन अमारा उपर दया राख जो ते हरीभक्तो ए आ शब्दो सांबलया न सांबलया अने चालवा लागया परन्तु बाहर निकलया त्यारे एक हरीभक्ते कहिँ महराजे आपणने कह्यूं के अमारा उपर तमे दया राख जो तेमा काई समझायू नहीं ते सामढ़ी ते बधा हरीबक्तो पाछा फर्या महराज पासे आव्या अने महराज ने पूछू महराज आपे कह्यूं के अमारा उपर दया राख जो ते अमने समझायू नहीं, आप तो अमारा इस्ट देव छो, दया तो आपे राखवानी होई एटले महराजे तेमने कहिँ, सांबलो, साड़ा त्रण हाथनी तमारी आकाया छे तेमा त्रण आंगलनू रदै छे, ते रदैमा आमे रहिये छिए माटे अमारू एस्थान तमे चोखुँ राखजो, त्यां जो स्तरी द्रव्यादीक नी माईक पदार्थनी वासना राखशो, तो अमारा थी तेमा रहवाश नहीं एटली दया तमारे अमारा उपर राखवानी छे ते सत्संगियों माहराज नी आवाद साम्बडी सावद थेई गया तेमने माहराज नी वातनू रहस्य अंतरमा उतरी गयूं माहराज भूज थी निकली मान कुवा पदार्या अहिना हरीभक्तो आदा भाई तथा मोल जी अने कृष्ण जी वशराम भाई तथा शियानी वशराम वगेरे महराज पदार्या तेथी अत्यंत राजी थेई गया भूज मा फूल दोलना उत्सवनो आनंद मानें हतो ते प्रसंगना संस्मरनों अंतरमा ताजाज हता एटलामा महराज पोताने गाम पदार्या आ रीतेज जो महराजनी दिव्य मोर्तीनु श्रवण, मनन अने निदी ध्यासन थाई तो साक्षातकार थता वार न लागे महराजने पण पोतानी मोर्तीनु सुखापी मुमुक्षुओना जीवमा पोताना स्वरूपनु ग्नान द्रड करावनु हतु विद्या ग्नान द्रस्टी आपे छे महराज पछी त्याथी काडा तड़ाव थाईने तेरा पधार्या अहीं सुथार नाग जी सिंग जीने घेर महराज उत्रया संत मंडलने कागणों लखी बोलाव्या महराज संतोने जोई खूबज प्रसन न थया अने सवने उभा थे इने भेट्या तमाम संतोने बगीचामा उतारो आपयो सांजनी सभामा संतोने संबोध ता महराज कहिं तमारे सवे संस्कृत भणी शास्त्रों मा पारंगत थवानू छे तमे शास्त्रों नो अभ्यास करशो तेमा अमारो घणोज राजी पो छे कारण शास्त्रनी विद्या ज्यारे जीवमा सोंसरी उतरी जाई छे त्यारे जीवमा धर्म, ग्नान, वैराग्य अने भक्तीना संसकारो उदै थाई छे ते संसकारो थीज भागवत धर्मने पोषण मलशे, माटे विद्यावान थवूँ, विद्या विना जीव आंधलो कहवाई, विद्या ग्नान द्रस्टी आपे छे, पर्मात्मान स्वरूपने उलखावे छे, अने एकांतिक धर्म सिद्ध करावे छे महराज हम्मेशा कहता, के जे संप्रदाई मां संतो मां विद्या अने चारित्र नँ होए, ते संप्रदाई अन्ते मृत प्रायत है जशे, एकले साधुओने विद्या व्यासंगी बनाववानों, तेमनों सदा अग्रह रहतो तेरा मां महराज संतो साथे थोड़ा दिवस रहया, पची हरी जयनती नो उत्सव आउतो होवा थी, तेरा थी निकली, महराज गामो गाम फर्ता फर्ता भूज पधार्या, अहीं गंगाराम मल्लने घेर महराजे उतारो कर्यो भूजमा हरी जयनती उत्सव, आशाडी सम्वत अढारसो चांसट, हरी जयनती ना शुब दिवसे, हरी भक्तोये विशाल चोगानमा सुन्दर मंडप बांध्यो, श्रीजी महराज माटे पण, सुन्दर सिहासन तैयार कर्यों, बाल मुकुंदने जुलाववा, रत्न जडित सुवर्णनू पारणू पन लावया, आ बधी तैयारियो थया पछी, श्री हरी मंडपमा पधारया त्यारे, संत मंडळ, जांज, पक्वाज साथे किर्तनगान करी रहा हता, बराबर दर्शननों समय थयो, एटले महराजना जन्मोत सवना, मुक्तानंद स्वामी तथा प्रे महराजे आरती शरू करी, अने पारणामा जूलती, बाल मुकुंदनी मुर्ती मा, महराजना स्वरूपना दर्शन सव हरी भक्तों ने थया, आदीव्य दर्शन थी, सवना अंतर आनंद सभर बनी गया, महराज भगवान छे, तेवो तो निश्चय महराजना इश्वर्य, प्रताप, ग्नान वातो, तथा तेमना संबंध थी, अंतरमा विराम पामेली जगतना पंच विशयोना भोगनी वासना वगे रेथी थयो हतो, परन्तु, पोते स्वयम सर्वो परी पुर्शोतम नारायन छे, अने तेमनाज स्वरूप माथी सर्व अवतारो प्रगट थाई छे, तेवो निश्चय आ दिव्य दर्शन थी सवने थयो, आरती बाद सव ने पंचा जिरीनो प्रसाद आपयो, पछी महराजे सव हरी भक्तों ने कहिँ, आवती काले सवारे पारणा करीने सव हरी भक्तों पोत पोताने गाम जवू, अमे पन मांडवी थाई ने सवरास्ट्र अने गुजरात मा जवाना चिये, बीजे दिवसे महराज जमीने बपोरे मांडवी जवा निकली गया, महराज मांडवी आवी ने खईया खत्रीना कारखाना मा उत्रया, खईया ये महराज माटे तमाम सगवडता आगर्थी करी राखी हती, वडी सेवा मा मेगा भाई, वशराम, तोपन, देवशी वगेरे पन आवी गया हता, महराज पोताने त्याँ पधारवाना छे, ते समाचार मांडवी गाममा पण खईये सवने आपी दिधा हता, आथी महराज पधार्या अने धीरे धीरे मुमुक्षुओ महराजना दर्शन करवा आववा लागया, खईयाना मनमा विचारो आवता के महराज काईक चमतकार बतावे, तो आ बधा महराजनों आश्रो करे अने एमनू कल्यान थाए, बाकी तेमना अंतरमा जगतनी वासनाना अनेक पड़़ोंने भेदीने ग्नाननी वातोतो सोंसरी निकले तेम न थी, तेथी तेने महराजने हाथ जोड़ी कहिँ, महराज आ बधा भावी को आपना दर्शने आव्या छे, तेमने काईक चमतकार बतावो, तो आपनों आश्रे करे अने तेमनू कल्यान थाए, भगवान कोने कहवाई? ए वखते त्या मोडजी भाई गरासिया बैठा हता, तेने खईया खत्रीने कहिँ, खईया भक्त, भगवान के मोटा पुरुष पासे तो जीवनू कल्यान थाई तेवू मागिये, अने तेवा संकल्पों करिये, पन बीजू न मागिये, खईयो विद्वान हतो, ग्नानी हतो, तेथी ते समझतो हतो, के ग्नाननी वात समझवी किटली कठन छे, वडी महराजने तेमना आ मनुष्य स्वरूप मा भगवान मानवा, तेतो तेथी पन कठन हतू, तेथी तेने तो तेनो आग्रह चालूज राख्यो, महराज तेनों भाव पर्खी गया अने सामे जारनी चण चणता कबूतरों उपर द्रस्टी करी कि तरतज ते बधा प्रुत्वी उपर ढड़ी पड़िया आ जोई मोडजी भाई ये खईया ने कहिँ जुओ महराज पासे तमें पर्चो मागयो अने महराजे आ कबूतरों तरफ द्रस्टी करी ते थी ते बधा नीचे पड़ी गया हवे ते जो मरी जशे तो तेनू पाप तमने लागशे ते सामड़ी खईये कहिँ जेने नाडी प्राण खेंचता आवडे छे तेने जिवाडता पण आवडे छे एटला महराजे कबूतरों तरफ फरी द्रस्टी करी एटले तेओ पाछा चण चणवाला गया खईये कहिँ मोडजी भाई जे अनेक जीवों ना इंद्रियों अंतह करण खेंची लिये ते भगवान जे जीवों ने पोतानी मर्जी प्रमाणे वर्तावे अने अंतर्मा रहेला जगतना राग काडी शके ते भगवान जे जीवों ने पोताना साचा स्वरुपनु ग्नान करावी तेमने माया थी पराभव न थवादे ते भगवान भगवान पणू केवड चमतकारों थी नथी ते हुँ जानू छू में श्रीजी माहराजना भगवान पणानू अनुभव अंतर्मा कर्यों छे पण आ बधा भोडा भावीकों मा समझणनी एवी सूज नो होई ते थीज में माहराजने प्रार्थना करी हती मोडजी भाई खईयानी वातनू रहस्य समझी गया बीजे देवसे महराज लक्ष्मी नारायन ना मंदिर मा दर्शने पधार्या त्या घणा भावीको दर्शने आव्या हता महराज पधार्या एटले सवय रस्तो करी दिधो महराज लक्ष्मी नारायन देवना नीज मंदिर सुधी पहुँची गया त्या अवेला भावीको महराज ना दर्शन करवा पड़ापडी करवा ला गया त्यां तेमने ते मुर्ती मा महराज देखाया महराज तरफ जारे जोयूं त्यारे तेमने महराज ना स्वरूप मा लक्ष्मी नारायन देवना दर्शन थया मांडवी मा योजेल विद्वत सभामा आ पुरुषे पोतानी अध्भूत विद्वतानों अनुभव करावयो हतो साथे साथे दर्या किनारे मीठी वीरडी बनावी अईश्वर्य पन बतावयो हतु माटी ना रजकणों जे बदली शके ते माटी मा थी बनेला मानवी ना रजकणों पन बदली शके आजे तेमनी दिव्यतानों भगवान पड़ानों आ विशेश अनुभव सवने थयो महराज ने तो काई एवु अईश्वर्य बताववानी इच्छा न रहती परन्तु मुमुक्षुओनों समुह जोई तेमना स्वरूप मा थी आईश्वर्य सहजे प्रगट थैयाउतु महराज मांडवी मा बे दिवस रहा पछी त्याथी वाहन मा बेसी जोडिया बंदर पधार्या